हेलो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सब? I hope सब अच्छे होंगे, सब एकदम भले चंगे होंगे। और अभी हो रहा है सुबह का टाइम और बस मैं अभी नहा धो के आई हूँ। तो थोड़ा सा मैं ये जो भगवान जी की मूर्ति है इसमें थोड़ा सा खिड़की के पास रखी तो धूल धूल सी हो रही थी, तो मैंने साफ़ करी। उसके बाद में मैं आ गई हूँ किचन में और नाश्ते के बर्तन पड़े हुए थे क्योंकि नाश्ता हो गया था, उसके बाद नाश्ते के बर्तन नहीं धोए थे, तो मैंने अभी बाल भी नहीं सुखाए और मैं सीधे किचन में आ गई थी क्योंकि अभी क्या इनकी भी छुट्टी थी आज। तो क्या होता है उस दिन मेरे सारे काम का ना सिस्टम नहीं बन पाता, सारे काम मेरे इधर उधर हो जाते हैं, टाइम टेबल से नहीं, लेट ही हो पाते हैं। तो ये बर्तन रह गए थे नाश्ते के, तो मैं फटाफट उधर से आई, फिर मैंने ये नाश्ते के बर्तन धोए। उसके बाद में मैंने साथ ही साथ में ये कुकर में दलिया बना था तो कुकर साफ़ किया और आलू रख दिए मैंने उबलने के लिए। तो उसके बाद निपटा के आने के बाद अभी मैंने जाके बाल सुखाए हैं और उसके बाद में थोड़ा सा सूख रही थी बिल्कुल स्किन, तो मैंने क्रीम वगैरह लगा दूँ और उसके बाद जब तक ये आलू भी बॉयल हो जाएंगे और नहा के पूजा ये कर लेंगे, भगवान जी को नहलाना है, पूजा करना है तो ये कर लेंगे। मैंने अभी मूर्ति वगैरह साफ़ की थी, फिर चालीसा की थोड़ा सा, तो मैं ऐसे ही कर आई थी। और उसके बाद में बस फिर से मैं जा रही हूँ और आलू बॉयल होने वाले थे तो मैंने जा रही हूँ मट्ठे के आलू बनाने के लिए, क्योंकि ये बोल रहे थे कि मट्ठे के आलू बना लो, छाछ रखा है तो। तो काफ़ी लोग पूछ रहे थे दी मट्ठे के आलू आप कैसे बनाते हो। तो अभी मैंने छाछ लिया था कटोरे में, उसमें लगभग तीन चार चम्मच मैंने बेसन डाल दिया है। बेसन डालने से ये होता है एक तो थोड़ी सी ग्रेवी थिक बनती है, जैसे बहुत ज़्यादा आलू नहीं डालने हैं या तो फिर बहुत आलू डालने पड़ेंगे, और नहीं तो थोड़ा सा बेसन डाल दो तो सब्जी फटती भी नहीं है, मतलब जो छाछ होता है वो फटता भी नहीं है और सब्जी थोड़ी थिक हो जाती है। और ये रई काम नहीं कर रही थी, Ayan ने खेल खाल डाला था इससे तो ये ढीली हो गई थी, इन्होंने भी कोशिश की तो वो नहीं लगा पाए, लूज़ हो रहा था, तो मैंने इससे ऐसे ही चला लिया है दही को, और सॉरी बेसन और मट्ठे को। और यहाँ पर तेल गरम हो गया तो मैंने इसमें हींग जीरा मिर्ची डाल दी है और उसके बाद में हल्दी डाल दी है, आलू डाल दिया है, ऊपर से मसाले डाल देंगे। और ये चीज़ है कि अगर आपने बेसन डाल के बना रहे हैं मट्ठे के आलू तो आप इसको चलाते भी नहीं है ना, जैसे कि वैसे आप मट्ठे के आलू केवल मट्ठा डाल के बनाते हैं तो बराबर चलाना होता है जब तक बॉयल नहीं हो जाता, तो भी ये ख़राब नहीं होगी। उसके बाद में आ गई थी पोछे वाला लिक्विड ख़त्म हो गया था बॉटल में, तो वो भरने लगी। Ayan आ गए थे वीडियो बनाने के लिए, कह रहा मैं बना, इनके हाथ से छीन लिया था कैमरा उसने।
तो दोस्तों अभी सुबह के कामों से फ्री हो गई, काम करते करते थोड़ा थक गई थी तो अभी रेस्ट भी किया मैंने। और अभी दूध दूध गर्म करके सब मैंने रख दिया था, लेकिन अभी इन्हें प्रोटीन पीना है तो मैं दूध निकाल के ला रही हूँ। और मैंने देखा है बहुत सारे लोग कहते हैं जो बॉडी बिल्डर होते हैं, जो एक्सरसाइज करते हैं, बॉडी बिल्डिंग करते हैं, वही लोग प्रोटीन पीते हैं, उन्हीं को प्रोटीन की जरूरत होती है। तो ऐसा नहीं है, प्रोटीन सबके लिए जरूरी होती है, सबको लेना चाहिए, क्योंकि हम जो डेली डाइट लेते हैं उससे हमारी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो पाती है। इसलिए हर एक इंसान की बॉडी वेट के हिसाब से एक ग्राम प्रोटीन वन के जी के हिसाब से लेना जरूरी होता है। तो जिसकी बॉडी का जितना वेट होता है उस हिसाब से उसको प्रोटीन भी लेना चाहिए, तभी पूरी जो भी बॉडी की प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है वो पूरी हो पाती है। क्योंकि हम जो खाना खाते हैं उतना प्रोटीन मिलता ही नहीं है, जिसकी वजह से बॉडी वीक होती जाती है। तो ये Fytika का डेली प्रोटीन जो कि काफी अच्छा है
और इसको मैं अपनी फैमिली के लिए काफ़ी दिनों से यूज़ कर रही हूँ। ये जो Fytika का डेली प्रोटीन है ये आपकी पचास परसेंट डेली प्रोटीन की रिक्वायरमेंट को पूरा करता है जब आप इसको Milk के साथ में लेते हैं। और ये इजीली डाइजेस्ट हो जाता है। बहुत सारे लोगों को प्रोटीन डाइजेस्ट करने में से प्रॉब्लम होती है तो आराम से डाइजेस्ट हो जाता है। इसमें thirty seven essential vitamins, minerals, amino acid और powerful ayurvedic herbs हैं, जैसे कि moringa है, ashwagandha है और gokshura है। इसमें किसी भी तरह की sugar को ऐड नहीं किया गया है, पूरी तरह से sugar free है। तो ये जो Fytika का डेली प्रोटीन है मसल्स को बिल्ड करने, एनर्जी लेवल को बूस्ट करने में बहुत ही हेल्प करता है। इसमें जो विटामिन और मिनरल्स हैं बॉडी फंक्शन को हेल्दी रखता है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, bone health को मेंटेन रखता है। moringa पाउडर है इसमें जो कि एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। Gokshura है जो कि मसल्स हेल्थ को इम्प्रूव करता है। Ashwagandha है मसल्स स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करता है और स्ट्रेस लेवल को कम करता है। और इसमें जो स्कूप दिया हुआ है ना, इसको वन स्कूप भर के आप दो सौ एम एल वाटर ले लें या लुक वार्म वाटर जो होता है या Milk ले लें, दोनों के साथ में आप इसको अच्छे से स्टर कर लें, मिला लें, उसके बाद में इसको यूज़ कर सकते हैं। तो अभी मैंने इनको पीने को दिया है, काम कर रहे थे तो।
तो दोस्तों इसको वन स्कूप लेना है, दो सौ एम एल वाटर के साथ में ले लें, लुक वार्म वाटर के साथ में या फिर दूध के साथ में, और दिन में दो बार ले सकते हैं एक एक स्कूप। तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो आप भी अपनी प्रोटीन की डेली की रिक्वायरमेंट पूरी करना चाहते हैं और ये Fytika का डेली प्रोटीन लेना चाहते हैं तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाके आप इसको परचेज कर सकते हैं।
तो आज क्या है कि हम जा रहे हैं, तो आज क्या हम जा रहे हैं हॉस्पिटल, क्योंकि नाइन्थ मंथ स्टार्टिंग में ही डॉक्टर क्या करती है, एक बार आपका फिर से ब्लड टेस्ट करती है। मतलब वो कहानी मुझे फिर से पढ़नी पड़ेगी। जो आपका ग्लूकोज लेवल होता है, sugar लेवल, उसमें तीन टेस्ट करते हैं ना, तीन ब्लड टेस्ट होते हैं। तो आज मुझे
एक खाना खाने से पहले खाली पेट, फिर कुछ खाने के बाद, और फिर एक तीन बार लिया था ना सैंपल तुम्हारा, दो बार लिया था, हैं तीन बार लिया था।
एक फिर एक घंटे बाद, हाँ फिर दो घंटे बाद, एक बार खाली पेट, एक बार sugar लेने के एक घंटे बाद, फिर दूसरा दो घंटे बाद, टोटल हाँ टोटल तीन सैंपल आपके लेंगे।
हाँ हाँ, फिर वो उसमें खाना खाने की जरूरत नहीं है।
उससे आपका sugar का जो लेवल होगा वो चेक करेंगे कि जो प्रेगनेंसी में जेस्टेशनल डायबिटीज़ हो जाती है उसका लेवल कितना है, क्या है। क्योंकि डिलीवरी से पहले डॉक्टर को ये सब पता करना रहता है कि आपकी बॉडी
ठीक है।
रिस्पॉन्ड कर रही है नहीं कर रही है।
हाँ, और दूसरी चीज़ हीमोग्लोबिन कितना है, क्योंकि ब्लड लॉस वगैरह जो भी होता है लास्ट में उसके लिए पहले से उन्हें हीमोग्लोबिन पता रहे। और बाकी क्या कहते हैं, और स्कैन एक होगा, एक ही होगा, शायद एक और करवाए डॉक्टर अपनी ज़रूरत के हिसाब से, तो वो भी करवाना है। तो हम सोच रहे हैं कि एक दिन में सारे काम हो नहीं पाते हैं, तो दो दिन लेके चलना पड़ता है। तो आज सारे टेस्ट हो जाए, एक दिन सारी रिपोर्ट वगैरह दिख जाए। तो कोशिश तो यही है, कोशिश की थी कि जल्दी उठ के आए, लेकिन पता नहीं जिस दिन सुबह आना होता है मेरे साथ यही होता है, उस दिन मैं हमेशा लेट उठती हूँ। वैसे तो मेरी जल्दी नींद खुल जाती है क्योंकि प्रेशर आ जाता है एक मेरे।
हम्म
अगर सुबह जाना है ना तो रात से <laughs> अगर सुबह जाना है तो मेरे को रात में पचहत्तर बार बोल दिया जाएगा सुबह जाना है, सुबह जाना है, सुबह जाना है।
तो प्रेशर के लिए तो तुम जा सकती हो ना कि क्योंकि मेरे को इनकी आदत पता है और ये उठती नहीं है सुबह, बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाती है, चिड़चिड़ाती है।
<laughs>
तो मैं रात में बोल देता हूँ, क्योंकि अब मेरे को मुझे पता है सुबह ये इरिटेट करेगी, रात में मैं इरिटेट करूँगा।
हम्म, तो मेरे को नींद नहीं आ रही थी और मैं इनको सोता हुआ देख के मुझे गुस्सा आ रही थी। <laughs> मैं जाग रही हूँ रात भर, तुम लोग आराम से सो रहे हो बढ़िया।
हैं? मेरे को मैं जब मैं मैं बहुत कम सोता हूँ, मैं मुश्किल से पाँच छह घंटे सोता हूँ,
ये दोनों, हाँ।
अम्मा बिंदी
हम्म
मतलब छह घंटे पूरा नहीं सोता, लेकिन जब मैं सोता हूँ तो मुझे फिर कोई डिस्टर्ब नहीं कर सकता,
कहाँ निकाली? अम्मा अम्मा तुम तो रात में,
हम्म।
मतलब वो है
अम्मा तुमने ग्रीन बिंदी कैसे पहन ली? रात में तो मैं तुम भी ब्लू बनाई थी, ग्रीन कैसे हो गई ब्लू?
<laughs> इतनी चिंता तुमको नहीं रहती होगी मेरी बिंदी क्या लगाई हूँ फेस पे क्या नहीं।
क्या।
कह रहा है मैंने आपको रात में ब्लू बिंदी पहनाई थी, सुबह ग्रीन कैसे हो गई? <laughs> नहीं लगी थी ना उससे, मेरे को ब्लू बिंदी लगाई थी रात में। <laughs> ग्रीन कैसे हो गई?
हम्म
वो निकल गई। अब सोच रहा है हमने सुबह दोबारा लगाई है।
क्यों?
क्यों लगी बेटा? इसका स्टिकर खराब हो गया था।
क्यों हटाई थी
ठीक है।
ये क्या है, मार्क्स एंड स्पेंस?
इस मार्क्स एंड स्पेंसर ये?
बहुत महंगा है ना ये।
हाँ, कपड़े भी ज़्यादा अच्छे नहीं है।
हम्म, बहुत ज़्यादा। ये एक मैं वो खरीद के लगी थी ना यहाँ से ट्राउजर, पंद्रह सौ का कितने का आया था।
हाँ ना ना, कलेक्शन बकवास है और बहुत कॉस्टली है।
कम कलेक्शन है होम सेंटर में, तभी थोड़ा कम है ना।
होम सेंटर नहीं बोलते उसको, लाइफस्टाइल बोलते हैं, लाइफ स्टाइल।
हाँ
ये रहा।
क्या चेस्ट है ना। तो ये गए हैं, जब तक गाड़ी खड़ी करने तब तक यहाँ पे मैंने ये जो ब्लड टेस्ट का रिपोर्ट करवाना है वो सारा बिल बनवा लिया है। तो जब तक आ जाए लौट के सैंपल तो मैं तभी दूंगी, अभी नहीं दूंगी, अकेले में टाइम लगेगा वहाँ गाड़ी पार्क करने में। वो है अभी सैंपल वाले हैं।
क्या बोल?
चलो बच गई, एक ही सैंपल है।
नहीं बताओगे तुम, नहीं बताओगे, लगेगी इंजेक्शन।
क्यों, क्या लगेगी? हाँ भैया लो लगाओ, हम पकड़ेंगे, लगा लो। तो यहाँ पर मैं सैंपल दे देती हूँ और सैंपल देते देते इतने दिन हो गए, इस बार कई बार दे चुके हैं, मतलब होते ही रहते हैं टेस्ट तो, लेकिन फिर भी जितने बार आप आओगे उतने बार आपको डर लगेगा, भले ही इसमें दर्द नहीं होता ज़्यादा लेकिन डर रहता है। तो खाना वगैरह तो मैं बना के आई थी घर पे, लेकिन ये बोल रहे थे कि यहाँ पे टाइम लगेगा, अभी रिपोर्ट्स वगैरह सारी कलेक्ट करनी होगी और साथ में अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट भी कलेक्ट करनी होगी और ये वाली ब्लड रिपोर्ट वगैरह भी कलेक्ट करनी होगी, तो इसलिए काफ़ी टाइम लगेगा। तो थोड़ा सा हल्का फुल्का खा लो ताकि टाइम लगे तो फिर दिक्कत ना हो, क्योंकि रिटर्न फिर से जाना पड़ेगा। तो दोस्तों ये रही हमारी,
जब तक मैं सो लूंगा, मैंने इसीलिए बोला रमा को वीडियो बना लो अभी, तब तक मैं सो लूंगा। एक नींद आ रही है, मैं ड्राइव कर रहा हूँ, मुझे नींद आ रही है।
तो ये रही अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट और ब्लड की रिपोर्ट भी है। तो इसमें जो टेक्निकल बहुत सारी चीज़ें तो कहीं तो मुझे मालूम नहीं है, लेकिन जितनी मालूम है वो मैं आप लोगों को बता सकती हूँ। दिखाऊँ या ऐसे ही बोल दूँ?
बोल दो यार बात, इतना तो विश्वास करते होंगे तुम्हारी ऑडियंस तुम पे। <laughs>
आया है कि
कि इन्होंने अपने गले में फंदा लगा लिया है, मतलब क्या कहते हैं, cord.
हाँ हाँ single cord loop round the neck, मतलब एक लूप लगाया हुआ है गले में।
और वो सेम गलती Ayan ने भी करी थी, बट Ayan का तो एक हफ्ते बाद नेक्स्ट स्कैन में पता चला था कि इसका खुल
हाँ
क्या बोले हम,
गया है।
हम्म और उसके बाद जो पोजीशन आई है वो सिफेलिक, क्या बोलते हैं
क्या बोले हम, क्या बोले हम मम्मा, क्या बोले, क्या बोले हम, क्या बोले मम्मा,
सफेलिक बोलते हैं।
हम्म ये वो है ना पोजीशन, ये पहले भी सेफेलिक थी, अभी भी है।
क्या बोले?
लूप है, ग्रेड थ्री है, और इसके बाद जो फेटल रेट है वो वन फोर्टी है।
हम्म फाइव वीक्स हो, थर्टी फिफ्थ है ना, थर्टी फोर वीक्स हो चुके हैं टोटल।
हैं? हाँ हम्म
ये फेमर लेंथ क्या है, एफ एल इसका क्या है? फेमर लेंथ जो आया है करीब that is sixty one millimetre है,
हाँ, तो ये कह रहे हैं कि फेमर लेंथ कम दिखा रहा है।
थोड़ा सा कम दिखा रहा है, पांच परसेंटाइल से तो खैर ऊपर ही है, लेकिन थोड़ा सा कम है।
हम्म हम्म
मतलब जैसे कि इसको थर्टी फोर वीक्स हो गया है तो ये जो फेमर लेंथ है करीब करीब पंद्रह सोलह दिन का कम है, थर्टी थर्टी वन वीक कुछ दिन का है, पंद्रह सोलह दिन से पीछे चल रहा है, सोलह दिन से।
हम्म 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 हम्म।
नॉर्मली है, फाइव परसेंटाइल से ऊपर होना चाहिए, तो शायद वो तो है, उसमें लिखा हुआ है।
बाकी
बाकी ये क्या है, बी पी डी क्या होता है, हेड एच सी तो हेड सर्कमफ्रेंस होता है।
तो अभी ब्लड वाली रिपोर्ट तो नहीं मिली है, ये वाली मिल गई है, लेकिन बस भगवान से यही प्रे मैं करती हूँ कि सब कुछ अच्छे से निपट जाए जो थोड़े दिन बचे हैं, क्योंकि ये जो लूप लगी है इसमें भी डॉक्टर Cesarean के लिए बोल देती है, अगर बच्चे ने लूप गले में लगा लिया है तो मुझे ये भी डर लग रहा था कि कुछ ना कुछ छोटी ना छोटी प्रॉब्लम निकल ही आती है।